नमस्का दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों इस वीडियो में हम जारेंगे बिहार विधानसभा चुनाओं के सबसे बड़े ओपेनियन पोल की लेकिन दोस्तों उससे पहले अकर जो आप चाहते हैं कि आपको बिहार चुनाओं का पलपल का अपडेट मिलता रहे यहां पर 162 सीटे जीत कर कोई भी पार्टी सरकार बना सकती है वरतमान में नितीश कुमार पार्टी बिहार के मुखेमंत्री है लेकिन यहां पर ताल ठोका है उनके खिलाब महागडबंदन से तेजस बियादो lucky नितीश कुमार अपनी कुरसी बचाने में काम्याब हो पाए तो ओपिनियन पोल के माध्यम से जानेंगे लेकिन उससे पहले देख लेते हैं क्या चीज़े बिहार में चलने हैं आपको पता होना चाहिए बिहार में तीन चलो यानि कि 28 अक्टूबर 3 नमबर और 7 नमबर को मतजान होने हैं जहांपे 10 नमबर को नतीज़े आने हैं वहीं प पहली बार सियासत में होने जा रहा है एल जेपी के अलग होने के बार कि बिधान सबाचुनाओ में बीजेपी जो जेडियू है उससे ज्यादा सीटो पे चुनाओ लड़ने वाली है इसमें देखने वाली बात होगी एल जेपी आपको पता होना चाहिए लजेपी क्या बीजेपी के खिलाफ in या प्र जेडियू के खिलाफ उतारती है तो बात करें बीजेपी कुल 121 सीटो पे चुनाओ लड़ेगी गडबंधन चल्ब कisce इनडियू के साथ और जेडियू कुल 115 सीटोस तथा जीतर माझी की पार्टी जो है वो सात सीटोस पे चुनाओ पर सकते हैं अब देखने वाली बात होगी LJP जिस तरीके से NDA से अलग हुई है जिस प्रकार से GDU BJP से अलग होके चुनाओ लडने का फैसला कर रही है क्या ये फैसला सही सावित होगा या नहीं क्या जो चिराग पासवाना वो अलग धलक पर सकते हैं तो चलिए देख लेत या उनके खाते में बात करें तो बड़ी खबर है ये 128 से 130 सीटे जाते हुई देख रही है यानि कि बात करें तो नितीज कुमार बिहार में फिर से वापसी कर सकते हैं महागरबनन की बात करें तो उनके खाते में 82 से 104 सीटे जाते हुई देख रही हैं और अदर्स के खाते म में बात करें 15 से 18 सीटे जाती हुए दिख रहें तो दोस्टों ये था बिहार का बड़ा opinion पोल जिसके इसाब से हम देखें तो बिहार में नितीस कुमार फिर से वापसी कर सकते हैं और नितीस कुमार फिर से मुख्यमंत्री बन सकते हैं दोस्तों ने रही हमारे साथ बिहार चुनाव की पलपल के अपडेट के लिए मिलते हैं निक स्पीडियो में जाएं दोस्तों जा भारत